Namste Dosto The yellow kitchen में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हमारे yellow kitchen में बनने वाला है वेजिटेबल soup, जो कि सर्दियों में बहुत ही लाभकारी होता है हेल्थ के लिए। हमारा इम्यूनिटी सिस्टम भी बहुत ही स्ट्रांग हो जाता है soup पीने से दोस्तों। तो आप अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए, बगल का बेल आइकन भी दबा दीजिए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। चलिए शुरू करते हैं। वेजिटेबल soup बनाने के लिए पहले हम तैयार करेंगे वेजिटेबल स्टॉक। वेजिटेबल स्टॉक बनाने के लिए यहाँ मैंने कटा हुआ गाजर ले लिया है और जो चीज़ें हम फेंक देते हैं, पत्ता गोभी का ऊपर का कवर, पत्ता गोभी का गांठ, और उसके बाद मैं यहाँ पे ले ली हूँ फ्रेंच बीन ले ली हूँ और एक शिमला मिर्च कट करके ले ली हूँ। और यहाँ मैं फूल गोभी और फूल गोभी का जो डंठल हम फेंक देते हैं उसको भी मैं यूज़ करूँगी। और वेजिटेबल स्टॉक के लिए मैं यहाँ पे धनिया के डंठल भी ले ली हूँ और एक कटा हुआ प्याज। इन सभी चीज़ों को हमने रफ, हमें पहले रफली कट कर लेना है दोस्तों। अभी आप सोचते होंगे दोस्तों कि गोभी का डंठल, पत्ता गोभी का डंठल, ये सब जो चीज़ें हम फेंक देते हैं ये क्यों लिया गया है? तो दोस्तों इन सब चीज़ों में जाइलम नाम का एक सत्व होता है जो हमारे शरीर का, हमारे लिए बहुत ही उपयोगी होता है। इसमें विटामिन मिनरल होते हैं और इससे हमारा मेटाबॉलिज्म भी बहुत स्ट्रांग होता है दोस्तों और ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। इसलिए इसे आप एक बार ऐसा बना लेंगे तो दोबारा कभी इन डंठलों को आप फेंकेंगे नहीं दोस्तों। आप वेजिटेबल स्टॉक बना के soup ज़रूर बनाएंगे। तो हमने यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा दिया है, उसमें मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है। अब जो हम रफली कटे हुए सब्जियों को मैंने तैयार किया है वो उसमें मैं डाल दूँगी और हल्का सा मैं इसे एक से दो मिनट तक सोते कर लूँगी दोस्तों। ज़्यादा हमें इसे पकाना नहीं है। इसमें हम कुछ खड़े मसाले डालेंगे, जैसे मैं यहाँ लवंग ली हूँ, बड़ी इलायची, एक तेज़ पत्ता, एक, एक, एक से डेढ़ इंच का दालचीनी और बीस पच्चीस काली मिर्च के दाने, इसे भी मैं इसमें डाल दूंगी और अच्छे से मिला लूँगी। इसे सोते करने के बाद दोस्तों हम इसमें अभी मैं यहाँ पे दो लीटर के लगभग पानी डालूंगी। मैं यहाँ पे दो लीटर पानी यूज़ कर रही हूँ। हम दो लीटर पानी डालने के बाद दोस्तों इसे चलाने के बाद मैं इसे जो है ढक दूंगी उबाल आने के लिए। इसे हमें पंद्रह से बीस मिनट तक पकाना है, जब तक इसमें का लगभग आधा लीटर पानी जल न जाए, डेढ़ लीटर इसमें बचे तब हमें गैस को बंद करना है। तो देख लीजिए, मैं आपको दिखाती हूँ, पूरा वेजिटेबल का जो विटामिन्स मिनरल है सब पानी में आ गया है। पानी का कलर पूरी तरह से चेंज हो गया है, यानी ये बहुत ही फ़ायदेमंद पानी है। अब हम इसे जो है छान लेंगे। अब ये छने हुए जो सब्जी है इसमें अब कुछ भी रह नहीं गया है, इसे हम फेंक देंगे क्योंकि सारा सत्व इसका विटामिन मिनरल्स जो हमारे पानी के अंदर आ गया है। इसका हम यूज़ वेजिटेबल soup बनाने के लिए करेंगे। तो चलिए, यहाँ मैंने वेजिटेबल soup बनाने के लिए कुछ सब्जियाँ ली हूँ। यहाँ मैं गाजर को अच्छी तरह से चॉपर में चॉप कर ली हूँ, आप बारीक काट भी सकते हैं। शिमला मिर्च ली हूँ, चॉप किया हुआ पत्ता गोभी, बारीक कटा हुआ अदरक, बारीक कटा हुआ फ्रेंच बीन और एक बारीक कटा हुआ प्याज ली हूँ। बारीक कटा हुआ मैं यहाँ पे लहसुन और कॉर्न ली हूँ। अगर आपके पास मशरूम हो, पनीर हो, उसको भी आप बारीक बारीक काट करके इसमें यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है, उसमें थोड़ा सा डालूँगी तेल। पहले मैं थोड़ा सा तेल डालूँगी, फिर मैं यहाँ पे एक चम्मच भर के बटर डालूँगी। पहले तेल डाल के जब हम बटर डालते हैं तो बटर हमारा जो है कढ़ाई में जलता नहीं दोस्तों और अच्छी तरह से पिघल जाता है। अब मैं इसमें डाल दूँगी लहसुन। लहसुन को हमें हल्का सा एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हमें सोते कर लेना है। एकदम जलाना नहीं है कि एकदम लाल कर दो, ऐसा नहीं करना, हल्का हमें इसे सोते कर लेना है। उसके बाद इसमें मैं डालूँगी अदरक, जो बारीक कटा हुआ अदरक है वो डाल दूँगी इसमें और उसे भी, और इसमें मैं अब डाल दूँगी बारीक कटा हुआ प्याज। इन सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से सोते कर लेना है। जब हमारा प्याज ट्रांसपेरेंट हो जाए तो तब हमें इसमें बाकी सब्जियों को ऐड करना है। प्याज हमारा ट्रांसपेरेंट भून चुका है तो अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ फ्रेंच बीन डाल दूंगी मैं। अभी मैं ऐड करूंगी कॉर्न और उसके बाद इसमें मैं डाल दूंगी बारीक कटा हुआ यानी चॉप किया हुआ हमारा जो एकदम गाजर है वो डाल दूंगी। चॉप किया हुआ इसमें मैं पत्ता गोभी ऐड कर दूंगी। उसके बाद जो बारीक काट कर मैंने लिया है शिमला मिर्च वो भी डाल दूंगी। इन सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से भून लेना है, ज़्यादा हमें गलाना नहीं है। अब हम इसमें डाल देंगे नमक और थोड़ा सा मैं यहाँ चीनी का यूज़ कर रही हूँ, ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है, आपको पसंद ना हो तो ना डालें। उसके बाद हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। फिर जो हमने वेजिटेबल स्टॉक रेडी किया है उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो का लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बगल का बेल आइकन भी दबा दें ताकि मेरा नया नया वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। दोस्तों अपन वेजिटेबल स्टॉक डालने के बाद इसमें मैं ऐड करूंगी थोड़ा सा काली मिर्च और एक चम्मच इसमें मैं डाल दूंगी सोया सॉस। उसके बाद इसे मिक्स करने के बाद अब मैं इसे जो है उबलने के लिए छोड़ दूंगी। चलिए हम तब तक कॉर्न की स्लरी तैयार कर लेते हैं। कॉर्न की स्लरी तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे डेढ़ कप कॉर्न लिया है, कॉर्नफ्लोर ले लिया है। अब उसमें पानी ऐड करके इसे मैं अच्छी तरह से मिला लूँगी। तो लीजिए हमारी स्लरी भी रेडी हो गई है। चलिए देख लेते हैं, यहाँ हमारा जो है वेजिटेबल soup भी जो है उबलने लगा है, अच्छा उबाल आ गया है इसमें। अब हम इसमें धीरे धीरे करके कॉर्नफ्लोर को ऐड करेंगे। उससे पहले हम दोस्तों soup में कॉर्नफ्लोर ऐड करने से पहले हम इसे टेस्ट कर लेंगे कि इसमें नमक, काली मिर्च का आ, मात्रा जो है बराबर है कि नहीं, क्योंकि एक बार अगर हम इस कॉर्नफ्लोर डाल दिए तो टेस्ट या इसका हम टेस्ट बदल नहीं सकते दोस्तों। तो थोड़ा सा नमक कम था तो मैंने थोड़ा सा नमक इसमें डाल दिया। अब मैं धीरे धीरे करके इसमें कॉर्नफ्लोर का जो स्लरी तैयार की हूँ वो डालूँगी। इकट्ठे नहीं डालिएगा, नहीं तो लम्स तैयार हो जाएंगे और लम्स बन जाएंगे तो पूरा soup ही बिगड़ जाएगा। इसलिए थोड़ा थोड़ा करके डाल के चलाते हुए डाल, डालें और इसे कंटिन्यूअस चलाते रहें। तो लीजिए, हमारा वेजिटेबल soup बन करके रेडी हो गया है। गैस को मैंने कर दिया है बंद। अब चलिए मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ दोस्तों। बहुत ही टेस्टी बना है, यकीन मानिए हम तो बना के इसे पिए हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी, बहुत ही मज़ेदार का बना है वेजिटेबल soup दोस्तों। आप भी ज़रूर ट्राई करिए। अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए कि आपने soup किस तरह से बनाया, कैसा बना। और अगर आप पहली बार चैनल पे आए तो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिए दोस्तों। दोस्तों इस soup से आप बिना दौड़ लगाए अपना वजन भी कम कर सकते हैं सर्दियों में, और अपना इम्यून सिस्टम जो है वो एकदम स्ट्रांग कर सकते हैं और सर्दियों में हेल्दी रह सकते हैं।